हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं आपका dipaksir और आप सभी को अपने YouTube channel genius club में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम प्रॉब्लम ऑन ट्रेन्स यानी रेलगाड़ी पर आधारित प्रश्नों पर बात कर रहे थे, तो हमने पहले पार्ट में कुछ बेसिक प्रश्नों पर बात की और सीखा कि किस तरीके से सवालों को किया जा सकता है। तो आज उसी पार्ट को हम क्या करने वाले हैं, यानी प्रॉब्लम ऑन ट्रेन यानी ट्रेनों पर आधारित प्रश्नों के पार्ट 2 पर बात करेंगे और कुछ ऐसे सवालों पर बात करेंगे कि आप अगर इन चीजों को नहीं जानते हैं तो आप एग्जामों में क्या हो सकते हैं, फंस सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा क्योंकि एक से एक सॉलिड प्रश्न आने वाले हैं। तो चलिए बिना समय गवाए सवाल में आते हैं। चलिए, क्या कहा गया है पढ़ा जाए। बिना रुके एक ट्रेन 80 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से कुछ दूरी तय करती है और स्टॉपेज के साथ या समान दूरी वह 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करती है। तो ट्रेन कितने मिनट प्रति घंटे रुकती होगी? यानी कहने का मतलब क्या है, इस तरीके से चीजों को समझा जाए और जाना जाए। मान लीजिए ये स्टेशन हावड़ा है और ये स्टेशन पटना है। तो कह रहा है कि जब एक ट्रेन बिना रुके यानी विदाउट स्टॉपेज, एक ट्रेन बिना रुके विदाउट स्टॉपेज, ठीक, एक ट्रेन बिना रुके विदाउट स्टॉपेज यानी बिना रुके चलती है, यानी वो कहीं भी नहीं रुकती, सीधे हावड़ा से खुली और जाकर कहां पे रुकी, पटना पे। तो देखा गया उसकी जो औसत गति थी वो 80 किलोमीटर प्रति घंटे थी, ठीक है। और जब वही ट्रेन कई पड़ाव पर रुक कर जाती है, यानी हर एक स्टेशन पे रुकते हुए जाती है, तो देखा जाता है कि स्टॉपेज विथ स्टॉपेज विथ स्टॉपेज, तो कई पड़ाव पे रुकते हुए जाती है, तो देखा जाता है कि उसकी चाल कितनी है, 60 किलोमीटर प्रति घंटे है। यानी हमने क्या देखा कि जब सीधे सीधे ट्रेन चलती है यहां से और पटना जाके डायरेक्ट रुकती है बिना कहीं रुके हुए, यानी राजधानी समझ लीजिए, तो वो 80 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलती है। और जब वही दूसरी ट्रेन कई पड़ाव पे रुक रुक खान की तरह चलती है तो देखा जाता है कि वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। तो हमसे पूछा गया है कि बताइए प्रति घंटे वो ट्रेन कितना देर रुकती होगी। तो हम एक करने का एक आसान तरीका यूज करते हैं और चीजों को सीखते हैं किस तरीके से। हम एक काम करते हैं, हम लॉसा ले लेते हैं 80 और 60 का, यानी कितना हो गया 240। और ये 240 किलोमीटर को हम क्या मान लेते हैं, कुल दूरी मान लेते हैं। 240 किलोमीटर को क्या मान लेते हैं, कुल दूरी यानी distance मान लेते हैं। अब थोड़ा सा देखा जाए और समझा जाए, ठीक। यानी 240 किलोमीटर कैसे आया, 60 और 80 का लॉस लिए तो कितना आया, 240 किलोमीटर है ना। तो ये हम कुल दूरी मान लेते हैं। अब जब हम विदाउट स्टॉपेज यानी बिना रुके हुए जा रहे थे, विदाउट स्टॉपेज, जब हम बिना रुके हुए जा रहे थे तो हमें समय कितना लग रहा था दोस्तों, हमें समय कितना लग रहा था? हम कहेंगे सर जी 240 किलोमीटर जाना है सर जी, 80 की स्पीड से जा रहे हैं तो सर जी हम 3 घंटे में ही पटना पहुंच जाएंगे, हाँ या ना? ठीक, बहुत अच्छे। और जब विथ स्टॉपेज हम जा रहे हैं, और जब विथ स्टॉपेज जा रहे हैं मतलब रुक रुक के एक पड़ाव फिर दूसरा पड़ाव फिर तीसरे पड़ाव पे, यानी हर एक स्टेशन पे रुकते हुए जा रहे हैं, तो ये 240 किलोमीटर 60 की स्पीड से हम तय कर रहे हैं, यानी 4 घंटे में तय हो रही है। तो अब थोड़ा सवाल से ही सवाल पूछते हैं ना कि अगर मैं बिना रुके जा रहा हूं तो 3 घंटे लग रहे हैं और मैं रुक कर जा रहा हूं तो 4 घंटे लग रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि मैं यहां पर 1 घंटे जो है ये किस लिए ले रहा हूं, एक्स्ट्रा ले रहा हूं। और ये जो 1 घंटे एक्स्ट्रा ले रहा हूं ये किस लिए ले रहा हूं, क्यों ले रहा हूं, रुकने के लिए। तो क्या हम कह सकते हैं कि 4 घंटे की जर्नी में हमारा रुकने का जो समय है वो 1 घंटा है। 4 घंटे की जर्नी में, यानी जब हमने 4 घंटे में अपनी दूरी तय की तो हम कह सकते हैं कि इस 4 घंटे में हमारे रुकने का समय अगर 1 घंटा है तो प्रति घंटा यानी हर एक घंटे में हम कितना मिनट रुकते होंगे, तो हम कहेंगे 1/4 घंटा, और 1/4 घंटे का मतलब होता है 15 मिनट। 1 घंटा 4 मिनट का क्या मतलब होता है, 15 मिनट। यानी हम प्रत्येक घंटे कितना मिनट रुककर चलते होंगे, तो हम कहेंगे सर 15 मिनट रुककर चलते होंगे। कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें समझ में आ रही है, क्लियर हो रहा है, ठीक। यानी मैंने कहा था ना कि कुछ इस तरह के प्रश्नों पे हम बात करेंगे जहां पे अगर आपने इन चीजों को ढंग से चीजों को नहीं सीखा आप सवाल नहीं कर पाएंगे। और मैं फिर से रिपीट करता हूं, वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि आज अगर आप इन चीजों को देखते हुए नहीं जाएंगे तो कल फंस जाओगे। अब ये बनाने का तरीका हुआ जब हम नॉर्मल विधि से सवाल को बनाते हैं। अब इसका मैं दूसरा तरीका आपको सिखा देता हूं। अगर मैं मान लूं, क्या मान लूं कि S1 kilometre प्रति घंटे जो है ये है speed of faster train, speed of faster train, ठीक, यानी तेज रेलगाड़ी की चाल, यानी तेज ट्रेन की चाल भी हम कह सकते हैं, यानी तेज ट्रेन की गति, ठीक, ये हमने ले लिया S1, ठीक है। अब दूसरा ले लेते हैं S2 kilometre प्रति घंटे, ठीक, speed of slower train, speed of slower train, ठीक, क्या ले लिया, स्पीड ऑफ स्लोअर ट्रेन। तो क्या होगा, धीमी, क्या होगा, धीमी ट्रेन की गति, ठीक, धीमी ट्रेन की गति। तो अब प्रत्येक घंटे रुकने का जो समय होगा हम इस सूत्र से भी बना सकते हैं, S1 minus S2 बटे S1 घंटे, S1 minus S2 बटे S1 घंटे। हमें कहीं लॉस लेने की जरूरत नहीं, हमें कुछ नहीं, जस्ट कुछ यानी 5 सेकंड के अंदर आंसर चला आएगा। तो हमें पता था कि जब हम बिना रुके जा रहे थे तो हम 80 की स्पीड से जा रहे थे, और जब हम रुक कर जा रहे थे तो हम 60 की स्पीड से जा रहे थे, तो बटे 80, और ये घंटे में हो गया। तो अब अगर हम यहां से सॉल्व करते तो क्या मिला, 20/80 घंटे, और 20/80 घंटे का मतलब होता है 1/4 घंटे, और 1 घंटे 4 का मतलब होता है कितना मिनट, 15 मिनट। यानी प्रत्येक घंटे जब वो ट्रेन रुकते हुए जा रही होगी तो वो कितना मिनट ले रही होगी, तो हम कहेंगे सर 15 मिनट ले रही होगी। तो चीजें क्लियर हो गई कि अगर आप कभी भी मान लीजिए यात्रा करते हैं और आप निकालना चाहते हैं कि हर घंटे आप कितना समय तक रुक रहे हैं, तो इस तरह के सवालों को आप इस तरीके से क्या है कर सकते हैं कि अगर ये बिना रुके जाती तो क्या चाल होती और रुक कर जा रही है तो क्या चाल होती, तो हर एक घंटे हम कितना मिनट रुक रहे हैं। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर है और आपको अब समझ में आ रहा है क्यों मैं कह रहा हूं कि इस तरह के सवालों को देखना बहुत जरूरी है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आइए चलिए, क्या कहा गया है पढ़ लिया जाए। कहा इस तरीके से गया है कि दो ट्रेन स्टार्ट करते हैं, एक स्टार्ट करता है इलाहाबाद से, एक स्टार्ट करता है इलाहाबाद से और दूसरा स्टार्ट करता है पटना से, ठीक है, ठीक। और एक चलता है कितने के स्पीड से, 75 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से, और दूसरा चलता है कितने के स्पीड से, 65 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से, ठीक है। तो अब कहा गया है जब वो मिले तो ये पाया गया कि जो तेज चाल वाली रेलगाड़ी थी उसने 100 किलोमीटर की दूरी ज्यादा तय की। सबसे पहली बात हम एक चीज जान लें कि हमें पता है कि दोनों एक ही समय पे चलना शुरू कर रहे हैं, तो ये जो मीटिंग टाइम होगा, यानी मिलने का समय जो होगा दोनों के लिए क्या होगा, एक जैसा होगा। ये जो मिलने का समय होगा दोनों के लिए क्या होगा, एक जैसे होगा। और हमको पता है कि जो तेज चाल वाली रेलगाड़ी है वो 100 किलोमीटर की दूरी अधिक तय कर रही है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि जो तेज चाल वाली रेलगाड़ी है प्रत्येक घंटे जो है किससे, धीमी तेज वाली रेलगाड़ी से कितना ज्यादा जा रही है, तो हम कहेंगे सर 75 किलोमीटर इसकी स्पीड है माइनस 65, तो प्रत्येक घंटे वो अगर 10 किलोमीटर स्पीड ज्यादा जा रही है तो हम यहां से क्या निकाल सकते हैं, हमसे क्या पूछा गया है, तो हम यहां से निकाल सकते हैं हमारा मिलने का समय क्या रहा होगा दोनों रेलगाड़ी के लिए, हमारा मिलने का समय क्या रहा होगा दोनों रेलगाड़ी के लिए। तो ये एक घंटे में, एक घंटे में जो तेज चाल वाली रेलगाड़ी है वो धीमी चाल वाली रेलगाड़ी से 10 किलोमीटर अधिक जाती है, और हमको पता है कि हमने 100 किलोमीटर की दूरी अधिक तय की है हमने, यानी तेज चाल वाली रेलगाड़ी ने, तो हमें मिलने में कितना समय लगा होगा? तो हम कहेंगे सर 100 किलोमीटर जा रही है और एक घंटे में 10 जा रही है, इसका मतलब यह है कि दोनों ने 10 घंटे की दूरी तय की होगी चलने के लिए, जहां पर वो दोनों एक दूसरे से मिलेंगे और मिलकर हाल चाल पूछेंगे, क्या भैया कैसन हो, हाँ या ना। इसका मतलब यह है कि 10 घंटे ये भी रेलगाड़ी चली होगी सर, और 10 घंटे ये भी रेलगाड़ी चली होगी, तभी ये क्या हो सकता है होगी कि जो तेज चाल वाली रेलगाड़ी है वो 100 किलोमीटर की दूरी क्या कर रही है, अधिक तय कर रही होगी। अब हमें पता है इसकी चाल कितनी है 75, तो 10 घंटे में ये कितनी गई होगी, तो हम कहेंगे सर 750। और इसकी चाल कितनी है 65, तो ये 10 घंटे में कितनी गई होगी, तो हम कहेंगे सर 650 किलोमीटर, यानी हमारी कुल दूरी कितनी हो गई, तो हम कहेंगे सर 1400 किलोमीटर। कहीं डी नहीं मानना, कहीं एक्स नहीं मानना, एकदम सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल करना है। कैसे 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 करना है, तो हम कहेंगे सर देखिए जो तेज चाल वाली रेलगाड़ी है वो 100 किलोमीटर की दूरी ज्यादा तय करती है जब दोनों साथ चलती है, तो हमको ये पता चल गया कि एक घंटे में ये 10 किलोमीटर अधिक जा रही है, तो 100 किलोमीटर जाने में कितना घंटा लेगी, तो हम कहेंगे 100 किलोमीटर जाने में कितना घंटा लेगी, तो हम कहेंगे सर 10 घंटे लेगी। इसका मतलब यह है कि ये भी 10 घंटे चल रही है और ये भी 10 घंटे चल रही है, तो ये 10 घंटे में कितना जाएगी 750, और ये 10 घंटे में कितना जाएगी 650, तो दोनों को जोड़कर कितना हो गया, तो हम कहेंगे कितना 1400, यानी आंसर हमारा कितना होगा 1400। कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर होते हुए जा रही हैं और बड़ा मजा आ रहा है सवालों को करने में, और बिल्कुल आएगा, आप एक से एक सवालों को करने को मिलेगा, बस आप जुड़े रहिए और देखते रहिए। तो बिना समय गवाए अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़े और देखें अगला क्वेश्चंस क्या है। समझ आ रहा है ना दोस्तों, क्यों कह रहा था कि इस तरह के क्वेश्चंस आपको फंसा सकते हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की ओर। चलिए क्या कहा गया पढ़ लिया जाए। कहा इस तरीके से गया है कि 8 घंटे का समय लगता है 600 किलोमीटर की दूरी तय करने में, जब 120 किलोमीटर की दूरी ट्रेन द्वारा और शेष कार द्वारा तय की जाती है। फिर क्या कहा गया है कि 20 मिनट और अधिक लगता है जब 200 किलोमीटर ट्रेन जाती है और बाकी कार जाती है। तो पूछा गया है कि बताइए ट्रेन और कार की चाल क्या होगी। तो चलिए भैया बना लेते हैं, तो चलो सॉल्व कर लेते हैं। हम मान लेते हैं ट्रेन की चाल मान लेते हैं x kilometre प्रति घंटे, ठीक, और कार की चाल मान लेते हैं y kilometre प्रति घंटे। एकदम शॉर्टकट लॉजिक में सवाल को खत्म करेंगे, ज्यादा चेप पेप नहीं करेंगे। क्या कि सर जी 600 किलोमीटर है जिसमें 120 अगर ट्रेन जाती है तो समय कितना लगेगा, तो हम कहेंगे 120 बटा x लगेगा बाबू। तो बचा कितना 480, और वो कार तय करेगी तो दोनों मिलकर 8 घंटे में तय करते हैं। तो एक काम करते हैं, यहाँ से 120 कॉमन ले लेते हैं, तो हमें क्या मिला 1 by x plus 4 by y equal to 8। तो यहां से अगर हम काट दे 15 तो हमें क्या मिल गया, 1/x plus 4/y की जो वैल्यू है ये 1/15 के बराबर है। हम मान लेते हैं इसको इक्वेशन 1, हम मान लेते हैं इसको इक्वेशन 1। एकदम सिंपल, एकदम लॉजिक से सवाल बनाएंगे, कहीं कोई पेचेस नहीं करेंगे। जो हमने पढ़ा है समय, दूरी और गति में, हम बस उसका ही कॉन्सेप्ट लगाएंगे, ज्यादा इधर उधर करने की कोई जरूरत नहीं। मीठा सा सवाल है, मीठे तरीके से बनाएंगे, ठीक है। अब क्या कहा गया है कि सर, अब क्या कहा गया है कि सर अगर मान लीजिए 200 किलोमीटर वो ट्रेन से जाता, ठीक है, तो बाकी कितने बचे 400 किलोमीटर वो किससे जाता, कार से, तो उसे 20 मिनट अधिक लगते हैं, यानी 20 मिनट का मतलब 8 प्लस 20 मिनट का मतलब 1/3, 1/3 कहां से आया दोस्तों, 20 मिनट को जब करोगे तो 20/60 होगा, तो हम कहेंगे 1/3 होगा, ठीक। यानी अब यहां से अगर हम 200 कॉमन ले लें तो हमें क्या मिल रहा है, 1/x plus 1/y is equal to 25/3। 25 से काट दीजिए, कितने बार में जाएगा, उड़ाओ, कितने बार में जाएगा, 25 अट्ठे, ठीक। तो हमें क्या मिला, 1/x plus 1/y is equal to 1/24, ठीक है। यानी ये इक्वेशन 2 हो गया। हमारे पास दो इक्वेशन आ चुके हैं, एक आ गया है क्या 1/x plus 4/y equal to 1/15 और दूसरा क्या आ गया 1/x plus 1/y equal to 1/24। तो अब अगर हम आगे बढ़ें और यहाँ से आगे सॉल्व करें तो क्या मिलेगा, चलिए देख लेते हैं। अब हम आगे बढ़े और आगे सॉल्व करें तो क्या मिलेगा, तो इक्वेशन 1 से इक्वेशन 2 को अगर हम घटा दें तो क्या मिलेगा, 1/x plus 4/y is equal to 1/15 और 1/x plus 1/x, यहाँ 2 होगा, सॉरी यहाँ 2 होगा, plus 2/y is equal to 1/24। तो यहाँ से किया माइनस, यहाँ से किया माइनस, यहाँ से किया माइनस, तो ये कैंसिल, तो यहाँ से करेंगे तो क्या मिलेगा 2/y और इनका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा 120, 120, यानी यहाँ से किया तो कितना मिलेगा 15 अट्ठे और 25, ठीक। यानी 3 से अगर हम इसको काट दे 40, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, तो हम कहेंगे सर y की वैल्यू आ गई 80 किलोमीटर प्रति घंटे। और अगर y की वैल्यू 80 किलोमीटर प्रति घंटे आ चुकी है तो आप किसी एक में बैठा दो ना यार, ठीक, हम इसी में बैठा देते हैं। तो 1/x is equal to क्या मिलेगा, 1/15 प्लस 1/15 माइनस 4/20, सॉरी 80, तो 1/20, ठीक है। तो यहाँ से क्या था 1/x is equal to क्या मिला 60, यानी 3 4 माइनस 3, यानी 1/x is equal to क्या मिला 1/60, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई 60। यानी x की वैल्यू अगर 60 आ गई है तो हमारे पास x भी है, हमारे पास y भी है, तो हमसे क्या मांगा गया था, हमसे मांगा गया था x is to y की वैल्यू क्या होगी, तो हम कहेंगे सर जी ये 60 होगी और ये कितनी होगी 80, यानी 3:4।
यानी जो ट्रेन और जो कार की, जो ट्रेन और कार की जो चाल यानी गति का अनुपात होगा वो कितने के बराबर होगा, वो ट्रेन और चाल की जो गति का अनुपात होगा वो कितने के बराबर होगा। तो हमारा आंसर कितना होगा, 3:4। कुछ नहीं करना था, बस ये एक इक्वेशन बनाना था, ये एक इक्वेशन बनाता था, सिंपल क्वेश्चन था, आप चाहें तो सॉल्व कर सकते थे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चीजें समझ में आ रही हैं किस तरीके से क्या है नहीं है। अब इसके बाद एक और बेहतरीन क्वेश्चंस लेते हैं, सीखा जाए, समझ में आ रहा है, आगे बढ़ सकते हैं ना, बढ़ते हैं आगे। और एक और बेहतरीन क्वेश्चनों को बढ़ते हुए आगे हम चलेंगे, देखते हैं ये क्वेश्चंस रेलवे में आ चुका है, रेलवे के एग्जाम में क्या है ये क्वेश्चंस, आइए देख लें। देखिए क्या कहा गया है कि एक आदमी, क्या कहा गया है पढ़ लेते हैं कि एक आदमी ट्रेन और कार से चलता है, अगर वो 10 किलोमीटर की दूरी कार द्वारा तय करे और बाकी की दूरी ट्रेन द्वारा तय करे तो वो अपने ऑफिस टी घंटे में पहुंचता है। लेकिन अगर वो उसका ठीक विपरीत करता है तो वो अपने ऑफिस टी प्लस 0.5 घंटे में पहुंचता है। तो पूछा गया है कि बताइए कि कुल दूरी कितनी होगी अगर कार, ट्रेन और कार की चाल कितनी कितनी है, 50 किलोमीटर प्रति घंटे और 40 किलोमीटर प्रति घंटे, है ना। यानी कुछ देर कार से गया और फिर पेट्रोल का दाम इतना बढ़ गया है, पेट्रोल का दाम इतना बढ़ गया है, तो पेट्रोल बचाने के लिए उसने क्या किया, ट्रेन की सहायता ले ली, यानी रेलगाड़ी की सहायता ले ली। ठीक है, तो सवाल को चलो, ये रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है और आप सोच रहे होंगे सर ऐसे ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं, बिल्कुल आते हैं सर, आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, जहां जहां से छांट के ला रहे हैं। देखो दोस्तों, मेहनत तभी साकार होती है जब आप जैसे विद्यार्थी अपने सक्सेस को चूमते हैं और आपकी सक्सेस हमारी मिठाई होती है। तो हमें वो मिठाई तो खाना है, उसके लिए चाहे जी रात परिश्रम क्यों ना करना पड़े, हम जरूर करेंगे। तो चलिए बना लेते हैं और समाप्त करते हैं। तो हम मान लेते हैं कुल दूरी, एकदम बेसिक से बनाएंगे इस सवाल को, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। मान लेते हैं डी किलोमीटर, कुल दूरी का मतलब क्या हो गया, टोटल डिस्टेंस। ठीक, टोटल डिस्टेंस, बस एक लाइन सवालों को लिखेंगे दोस्तों और सवाल खत्म कर देंगे। ठीक है, डी किलोमीटर। अब क्या लिखेंगे कि 10 किलोमीटर वो कार से जाती है तो कार की स्पीड कितनी है 40, तो 10/40 हो गई, तो बचा शेष दूरी कितनी बची, तो हम कहेंगे d minus 10 बचा है। और सर वो 50 की स्पीड से जाएगी, क्योंकि जो रेलगाड़ी हो, रेलगाड़ी की स्पीड कितनी थी 50 किलोमीटर प्रति घंटे, तो सर कुल मिलाकर उसे तय करने में टी मिनट लगा। हम मान लेते हैं ये इक्वेशन 1, एकदम बेसिक। ठीक, अब कहा गया है कि सर अगर वो 10 किलोमीटर 50 की स्पीड से चली होती प्लस d minus 10 kilometre वो 40 के स्पीड से चली होती, तो कहा गया है कि वो कुल दूरी कितने देर में क्या करता, t plus 0.t hours का मतलब होता है t plus 1/2 घंटे। तो ये हम मान लेते हैं इक्वेशन 2 है, ये हम मान लेते हैं इक्वेशन 2 है। ठीक है, अब आइए सवाल को सॉल्व करते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहला एक काम करते हैं, हम यहां से माइनस कर देते हैं, ये भी माइनस भैया, ये भी माइनस भैया, ये भी माइनस भैया और ये भी माइनस, ठीक है। तो अब यहां से करेंगे तो क्या मिलेगा देख लिया जाए। तो t से t cancel, क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो गया। अब यहां से अगर हम सॉल्व करके लिखे तो हमें क्या मिलेगा, तो यहां से मिलेगा 10/40 माइनस 10/50 प्लस d minus 10/50, ठीक, माइनस d minus 10/40 equal to minus 1/2। सवाल खत्म, एक लाइन में सवाल बन गया, खाली इक्वेशंस बनाना था। तो आइए अब सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ से सॉल्व किया तो क्या आएगा 200, यहाँ से सॉल्व किया तो आएगा क्या 200। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो कितना मिलेगा, चलिए डायरेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से 50 minus 40 plus 4d minus 40 plus, sorry minus होगा यहाँ पे, minus 5d plus 50 is equal to minus 1/2। तो दो से भैया उड़ा 200, तो हमें यहाँ से क्या मिला चलिए देख लेते हैं। <clears throat> यहाँ से हमें क्या मिलेगा माइनस डी, और यहाँ से करेंगे तो 50 100 प्लस यहाँ पर गया तो कितना होगा, यानी प्लस 20 is equal to minus 100, तो minus d is equal to minus 120, तो यहाँ से ये कट गया, तो टी की वैल्यू is equal to कितनी आ गई 120 किलोमीटर। क्या था सवाल में बताओ, यानी डी की वैल्यू कितनी आ गई 120 किलोमीटर, यानी हमारे सवाल का आंसर क्या होगा 120 किलोमीटर। तो आज आपको समझ में आ रहा है कि ऐसे क्वेश्चनों को मैंने क्यों लिया है, तो आप बिल्कुल समझ पा रहे हैं कि कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको अगर हम इक्वेशंस करके बनाएं और सीधे सीधे जो हमारा कॉन्सेप्ट है दूरी बटा चाल लगाकर बनाएं तो सवाल चुटकियों में बनता है। हर तरीके से सीखना है, साम दाम दंड भेद सब आना चाहिए, ठीक है ना। ये कहानी तेरी और मेरी है, ठीक है, और इस जमाने को हमें ये बताना है कि हम किसी से कम नहीं। वक्त आज बुरा है कल नहीं रहेगा, बाजुओं में हौसला है तो किसी से कम नहीं रहेगा, ठीक। तो अब ये चीजें आपको क्लियर हो रही हैं, समझ में आ रहा है कितने अच्छे तरीके से हम सवालों को कर सकते हैं, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो रही हैं। ये क्वेश्चंस मैंने रेलवे के एग्जामों में आए हुए क्वेश्चनों में से निकाला है, जहां पे आप चीजों को बहुत ही सरल ढंग से बना सकते हैं। कुछ नहीं था, दो इक्वेशंस लिखना था और सीधे सीधे क्या करना था, सॉल्व करना था, कहीं दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है। तो अब बिना समय गवाए बढ़ सकते हैं हम अपने अगले क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आइए, फिर बेहतरीन क्वेश्चन पढ़ लीजिए, जान लीजिए, मजा आएगा। बोल रहे ना मजा, किस तरीके से मजा आएगा देखिए क्या कहा गया है, पढ़ लेते हैं कि एक ट्रेन मेरठ से गाजियाबाद जाती है, 4 बजे चलती है। देखिए ये अब सॉल्व किया जाए। अब देखो कॉन्सेप्ट का गेम शुरू हो चुका है। यह है मेरठ और यह है गाजियाबाद। एकदम प्यार से सवालों को सीखेंगे। ये 4 बजे चलती है और गाजियाबाद पहुंचती है कितने बजे? 5 बजे। ये 4 बजे चलती है और गाजियाबाद पहुंचती है कितने बजे? 5 बजे। इसका मतलब यह है कि यहां से यहां इसे जो जाने में समय लगा है वो कितना लगा है? 1 घंटे। 1 घंटे मतलब 60 मिनट। ठीक है भैया, जान गए हम। अब कहा गया है when the train Y, यानी गाजियाबाद से जब एक दूसरी ट्रेन चलना शुरू करती है कितने बजे? 4 बजे, तो वो पहुंचती है कितने बजे? 5:30 बजे। ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये कितने घंटे का समय लेती है, तो 1 1/2 आवर्स, 1 1/2 आवर्स का मतलब कितना है? 90 मिनट। तो अब हमसे क्या पूछा गया है? हमसे पूछा गया है कि दोनों ट्रेन कितने बजे एक दूसरे से क्या होगी? मिलेगी। दोनों ट्रेन एक दूसरे से कितने बजे क्या होगी? मिलेगी। तो अब बनाने का तरीका क्या है? अब बनाने का तरीका क्या है? तो देखा जाए और समझा जाए तो हमें पता है ये मेरठ वाली ट्रेन है भैया, और हमें पता है ये गाजियाबाद वाली ट्रेन है। ठीक है, टाइम यानी समय की बात की जाए, टाइम की बात की जाए तो हम कहेंगे सर समय ये कितना ले रही है? 60 मिनट, और सर ये समय कितना ले रही है? 90 मिनट। यानी समय का अनुपात कितना हो गया सर? 2:3 हो गया। और दोस्तों अगर समय का अनुपात 2:3 हो गया तो चाल यानी speed का अनुपात क्या होगा? तो हम कहेंगे सर ठीक पलट जाएगा, आपने हमें पढ़ाया है, तो ये कितना होगा? 3:2। इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों? इसका मतलब ये हो गया दोस्तों कि जब दोनों एक ही समय पे चलना शुरू करती है, जब दोनों एक ही समय पे चलना शुरू करती है तो जब ये 3 यूनिट जाती होगी तो उस वक्त गाजियाबाद वाली ट्रेन 2 यूनिट जाती होगी। कह सकते हैं उस वक्त गाजियाबाद वाली ट्रेन कितनी यूनिट जाती होगी? 2 यूनिट कह सकते हैं, क्योंकि चाल है और दोनों एक ही समय पर एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते। तो हमने ये पढ़ा है ना कि जब एक ही समय पर एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते हैं तो मिलने का समय सेम होता है। तो अगर मिलने का समय सेम होता है तो जो चाल है वो दूरी के बराबर होती है। तो हम कह सकते हैं जितने समय में जो मेरठ वाली ट्रेन है 3 यूनिट जा रही है, उतने समय में गाजियाबाद वाली जो ट्रेन है वो 2 यूनिट की दूरी तय कर रही है। कहीं कोई दिक्कत नहीं। और हमको ये पता है कि ये 3 + 2 ये 5 यूनिट जो कुल मिलाकर दूरी है, ये 5 यूनिट जो कुल मिलाकर दूरी है, यहां से 3 यूनिट गाजियाबाद वाली ट्रेन और सॉरी 3 यूनिट मेरठ वाली ट्रेन और 2 यूनिट गाजियाबाद वाली ट्रेन, यानी 3 2 5 यूनिट की जो दूरी है वो मेरठ वाली ट्रेन 60 मिनट में तय करती है। तो भैया हमार बताओ, मेरठ वाली ट्रेन कितनी दूर जाकर अपने उस गाजियाबाद वाले दोस्त से मिली होगी? तो हम कहेंगे 3 यूनिट बाद, तो 3 यूनिट की वैल्यू कितनी, तो 60/5 गुने 3, तो हम कहेंगे सर 36 मिनट। यानी गाजियाबाद वाली ट्रेन यहाँ पे आके अपने दोस्त से जब मिलेगी तो उसे और 36 मिनट लगेगा। यानी हम कहेंगे कि दोनों कितने बजे मिल रहे हैं, तो हम कहेंगे 4:36 शाम में दोनों एक दूसरे से मिलेंगे और गले मिलकर फूट फूट कर रोएंगे नहीं, खुशी मनाएंगे कि अरे यार बिछड़े यार आओ हम मिल गए, हाँ या ना। यानी आंसर कितना होगा, 4:36। कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें बहुत आसानी से क्लियर हो रही है। अब भैया तुम क्यों मुंह फुलाए हो? सर जी अगर हम गाजियाबाद वाले ट्रेन से निकाले तो नहीं निकलेगा। मैंने कब कहा नहीं निकलेगा, जब आप गाजियाबाद वाले ट्रेन से निकालना चाहो तो भी निकलेगा। तो अब ये बताओ ये कुल दूरी कितनी है, 5 यूनिट है, और जब आप गाजियाबाद वाले ट्रेन से भैया बना लेते हैं, किसी को रूठने का मौका क्यों दिया जाए, है कि नहीं। यानी यहां से 2 और यहां से 3, यानी सर जी 5 यूनिट की वैल्यू गाजियाबाद वाली ट्रेन 90 मिनट में तय कर रही है, और जब वो मिल रही है तो वो 2 यूनिट दूरी जा रही है, तो 2 यूनिट का मतलब कितना, 90/5 गुने 2, यानी यहां से 18 हो गया। यानी हमारे सवाल का आंसर कितना हो गया, 36 मिनट। यानी दोनों सेम समय पे चलना शुरू किए हैं 4 बजे, और 36 मिनट बाद फिर गाजियाबाद वाली ट्रेन मिलेगी, यानी कुल मिलाकर समय कितना हो गया, तो 4:36। ये बेहतरीन क्वेश्चनों में से एक है, one of the best questions जो कि आपको ट्रेन वाले चैप्टर्स में मिलते हैं। और हमारा काम तो वही है, तुम जानते हो, आप जानते हो कि मैं उस तरह के सवालों को लेकर आता हूं जहां पर आप फंस सकते हैं, जहां पर एग्जामों में आप फंसते हैं। बहुत आसान तरीके से देखिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर है। अच्छा क्या कि सर जी अगर समय अलग अलग होगा तब क्या करिएगा? अरे आ रहे मेरे भाई, रुक जाओ, पिक्चर अभी बाकी है। अगर समय अलग अलग होगा उस पर भी क्वेश्चंस करेंगे, तुम्हारा दिल नहीं तोड़ेंगे। बहुत बार टूटा होगा लेकिन दीपक सर तुम्हारा दिल नहीं तोड़ेंगे, चिंता मत करो। और तुम्हारे दिल के लिए एक बेहतरीन नगमा दीपक सर की ओर से जो तुमने फरमाइश की है, लो आ गया। जो कह रहे थे कि सर अगर समय सेम ना हो तब हम कैसे बनाएंगे, लो पढ़कर देख लिया जाए। सेम क्वेश्चंस, खाली टाइमिंग चेंज कर दिया है। क्या कि एक ट्रेन कि एक ट्रेन कहां से चलती है? मेरठ से भैया, और दूसरी ट्रेन कहां से चलती है? गाजियाबाद से। क्या बात है, ये चलती है कितने बजे? सुबह 5 बजे, और पहुंचती है कितने बजे? सुबह 9 बजे। आ हा हा हा, यानी यहां से यहां ये 4 घंटे का समय लेती है। क्या बात है भैया, क्या बात है। और मेरठ वाली ट्रेन जो है वो सुबह 7 बजे चलती है, सॉरी गाजियाबाद वाली ट्रेन, और वो मेरठ पहुंचती है कितने बजे? तो 10:30 बजे, यानी 10:30 बजे पहुंचती है भैया। इसका मतलब ये है कि 3.5 घंटे लेती होगी। 3.5 घंटे का मतलब 7/2 घंटे। ठीक, तो अब आओ सवाल बना ले। सबसे पहला काम क्या है? सबसे पहला काम है हमें समय का अनुपात निकालना, दूसरा चाल का अनुपात निकालना, क्योंकि हम सारा गेम चाल यानी गति से करेंगे। ठीक है, तो अब आइए भैया, ये है हमारा, चलो स्याही चेंज कर लिया जाए। ये है हमार मेरठ वाली ट्रेन और ये है हमारी गाजियाबाद वाली ट्रेन। समय बड़ा बलवान है, अपनी किस्मत बदल ले बंदे। ठीक, तो यहाँ पे 4 है और यहाँ पर कितना है? 7/2, यानी 8:7। इसका मतलब ये है कि जो मेरठ वाली ट्रेन है वो समय, मेरठ वाली जो ट्रेन है वो समय कितना यूनिट ले रही है? 8 यूनिट, और गाजियाबाद वाली कितनी ले रही है? 7 यूनिट। तो भैया हमार चाल क्या होगी, यानी स्पीड, तो चाल क्या होगी हमारी स्पीड, तो हम कहेंगे सर हमारी चाल होगी 7:8। क्या बात है, ठीक, बहुत बढ़िया। अब एक बात और कर ली जाए, चलो यहीं से करते हैं, छोड़ो। एक बात और कर ली जाए, यानी मेरठ वाली की चाल 7 यूनिट है और गाजियाबाद वाली ट्रेन की चाल 8 यूनिट है। आप एक चीज जानते हैं कि जब दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में एक दूसरे की ओर बढ़ते हैं, हम अपना कैलकुलेशन तब और तभी कर सकते हैं जब दोनों का टाइम क्या हो, सेम हो। तो हम एक काम करते हैं, ये मेरठ वाली ट्रेन को 7 बजे तक पहले चला देते हैं। अगर मेरठ वाली ट्रेन 7 बजे तक चल गई होगी तो आप बताइए टोल मिलाकर 4 घंटे लग रहे हैं, यानी 2 घंटे वो चल चुकी है। अब 2 घंटे चल चुकी है, अब तो जब मेरठ वाली ट्रेन यहाँ पहुंचेगी और गाजियाबाद वाली ट्रेन यहाँ से दोनों चलना शुरू करेंगे, तो हमें देखने को ये मिला कि यहाँ से यहाँ की दूरी जो मेरठ वाली ट्रेन है 2 घंटे में तय करती है, यानी यहाँ से यहाँ की दूरी जो मेरठ वाली ट्रेन है वो 2 घंटे में तय करती है। अब क्या कह रहे हो, वही सवाल हो गया। <laughs> बिल्कुल, अब वही सवाल हो गया यार मेरे भाई कि सर अब तो समय सेम है, फिर तो आप वही लॉजिक लगा देंगे। तो मैंने कब कहा कि मैं वो लॉजिक नहीं लगाऊंगा, बस सोचने का तरीका अलग था, सवाल कहने का तरीका अलग था, लेकिन करने का ढंग एक ही था। क्या कि सर अब दोनों का समय सेम है 7 7, इसका मतलब ये है कि सर जब मेरठ वाली ट्रेन 7 यूनिट जाएगी तब गाजियाबाद वाली ट्रेन सर जी 8 यूनिट जाएगी। तो 7 प्लस 8 15 यूनिट की वैल्यू कितनी है दोस्तों? 2 घंटे। 2 घंटे का मतलब 120 मिनट। तो भैया हमार मेरठ वाली ट्रेन को कितना यूनिट जाना है? 7 यूनिट। तो 7 यूनिट जाने में ये कितना लेगी? तो 120 बटे 15 गुने 7, यानी अब तक 56, यानी कितना समय लगेगा? 56 मिनट और लगेगा इसको यहां तक पहुंचने में, यानी 56 मिनट की और लेगी यहां से यहां जाने में। तो 7 बजे चलना शुरू किए और 56 मिनट बाद दोनों एक दूसरे से मिले हैं, तो आंसर्स कितना होगा? तो हम कहेंगे सर जी 7 बजे सुबह प्लस 56 मिनट, यानी 7:56 चली आना। तो चाय के दुकान पर 7:56 बजे है ना, चाय पियेंगे साथ में और फिर पढ़ाई भी करेंगे। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं, चीजें क्लियर होती जा रही हैं, बहुत मजा आ रहा है, बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है बिल्कुल। अब क्या होगा? अब मैं उस क्वेश्चंस पे बात करने जा रहा हूं। पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ। नहीं यार, पर्दा तो उठाना पड़ेगा, जब तक पर्दा नहीं उठेगा तब तक सवाल करने का मजा क्या रहेगा। अब हम उस क्वेश्चंस पे बात करने जा रहे हैं जो क्वेश्चन बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आजकल के ट्रेंड में आने लग गया है। दूसरी बात, ये क्वेश्चंस को आप शॉर्टकट तरीके से बनाएंगे। मैं सीधे सीधे शॉर्टकट बेसिस पर बात करूंगा कॉन्सेप्ट को समझाते हुए, और यहां से मैं आपसे कहूंगा कि ये इतना महत्वपूर्ण है कि आप चाहे तो 8 तरह के क्वेश्चंस यहां से बना सकते हैं, कर सकते हैं। हम एक एक चीजों को समझते हुए बढ़ते हैं कि क्या है। तो देखना चाहोगे? बिल्कुल सर जी, क्या बात कर रहे हैं आप। तो बढ़ा जाए आगे, मजा आ रहा है, चीजें समझ में आ रही है। आज अगर आप नहीं देखते तो इसमें तेरा घाटा बच्चे, और मैं नहीं चाहता हूं किसी भी बच्चे का कोई घाटा हो, ठीक है, सिर्फ लाभ ही लाभ हो। तो आपके लाभ के लिए अब हम इस कॉन्सेप्ट को जानेंगे। क्या है कॉन्सेप्ट, आइए देखें। तब तक एक बार आप देख लो, तब तक थोड़ा सा मैं अपने गले को भिजा लूं। क्या कहा गया है, क्या कहा गया है देखा जाए। कहा गया है, बहुत ध्यान से समझेंगे। दो आदमी, चलिए बना लेते हैं, दो आदमी, चलो और एक पेन कौन सा ले जाए, ग्रीन वाला, ठीक है। कहा गया है दो आदमी, बहुत अच्छे से सुनिएगा।
दो आदमी कौन है, एक ए है और एक बी है, ठीक है। दोनों एक दूसरे की ओर स्टेशन पी से और स्टेशन क्यू से चलना आरंभ करते हैं। दो आदमी ए और बी दोनों बिछड़े हुए दोस्त स्टेशन पी से और स्टेशन क्यू से चलना आरंभ करते हैं और रास्ते में कहीं मिलते हैं, यहां मान लो मिलते हैं, तो जो ए आदमी है उसे जाने में जो समय लगता है वो कितने घंटा लगता है, T1 hours, यानी T1 घंटे लगता है अपने स्थान बी पर पहुंचने के लिए, ठीक है भैया। और जो बी आदमी है उसे अपने रास्ते पे चलते हुए मिलने के बाद जो अपने गंतव्य स्थान यानी अपने डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए जो समय लगता है वो लगता है कितना, T2 hours, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, क्योंकि ये आदमी ए है तो इसकी चाल मान लेता हूं SA kilometre प्रति घंटे, यानी ये SA kilometre प्रति घंटे की चाल से जा रहा है, और इसे मैं मान लेता हूं SB kilometre प्रति घंटे की चाल से। दोनों एक दूसरे की ओर चलना आरंभ करते हैं, रास्ते में मिलते हैं, ठीक है, मिले, चाय वाय पिए, हाल चाल पूछा, भैया तू कैसा तू कैसा, होने के बाद मैं ऐसा तू वैसा, होने के बाद जो व्यक्ति ए है उसको अपने स्थान के ऊपर पहुंचने के लिए T1 का समय लगता है, और जो व्यक्ति बी है उसे अपने स्थान पर पहुंचने के लिए T2 का समय लगता है। ये थोड़ा आपको समझने के लिए दिक्कत होगी, तो चलिए T1 T2 की जगह पे हम TA कर देते हैं और यहाँ पे TB कर देते हैं। हाँ सर जी अब सही है, ठीक है, अब ठीक। तो T1 और T2 कर देते हैं, तो ये हम अपने समझने के लिए हमने कर दिया, ठीक। यानी इसे क्या बना दिया जाए, इसे बना दिया जाए TA और इसे क्या बना दिया जाए TB। चलिए ठीक है, TA और TB समय लेते हैं। तो अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशंस है जिसे आपको याद रखना है। वो रिलेशंस है क्या? वो रिलेशंस है दोस्तों, क्या है रिलेशंस? वो रिलेशन है SA by SB equal to root over TB by TA। ये इतना महत्वपूर्ण है ना, आप यहां से चाहें तो 6 क्वेश्चनों को बना सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पास 4 वेरिएबल है, एक स्पीड, एक चाल है, ए की चाल है, बी की समय है, बी की समय है, ए का, यानी किसी तीन को देकर कोई एक ना दे और आपसे पूछ ले कि बताइए, इस तरीके से समझिए, ये दोनों का समय दे दिया, ए की चाल दे दिया, पूछ लिया बी की चाल क्या होगी, ये क्वेश्चन, या फिर ए की चाल हो क्या होगी, ये क्वेश्चन, या फिर पूछ लिया कि बी को मिलने के बाद कितना समय लगा, 3 क्वेश्चन, ए को मिलने के बाद समय कितना लगा, 4 क्वेश्चन। फिर दोनों का समय दे दिया है तो पूछ लिया गया चाल का अनुपात क्या होगा, पांचवा क्वेश्चन। या दोनों समय दे दिया गया है कि मिलने के बाद इतना इतना समय लगे हैं तो पूछ लिया जाए, या फिर मान लीजिए दोनों चाल दे दे और पूछ ले कि बताइए दोनों को मिलने में जो दोनों को मिलने के बाद जो अपने अपने स्थान पे पहुंचने का लगा हुआ समय का अनुपात क्या होगा। यानी यहां से आप 6 क्वेश्चंस कह सकते हैं, वेरी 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 महत्वपूर्ण टॉपिक, यानी very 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 important one, ठीक। यानी दोनों जब दोनों क्या करते हैं एक ही समय पर एक दूसरे की ओर चलते हैं। साथ ही साथ इसके साथ साथ और क्या, मीटिंग टाइम, मीटिंग टाइम यानी मिलने में लिया गया समय, मिलने में लिया गया समय। तो मिलने में लिया गया समय, भैया आज जो मैं आपको सिखा रहा हूं बहुत ध्यान से सीख लीजिए। सूत्र होता है T1 into T2 घंटे। आज अगर आपने इन चीजों को नहीं सीखा तो आप हमेशा के लिए इन तरह के सवालों से वंचित रह जाएंगे, और ऐसे सवाल अब एग्जामों में आ रहे हैं। आपको ऐसा कोई बताने वाला नहीं है कि कैसे इन चीजों को करेंगे। मैं हूं आपके साथ, मैं हूं ना, समझ रहे हो ना, ठीक है। ये हो गया दूसरा टोटल Distance, दूसरा टोटल Distance यानी कुल दूरी। दूसरा टोटल Distance यानी कुल दूरी का सूत्र होता है S1, यानी यहाँ पे TA होगा, TA और TB, ठीक है। तो यहाँ पे होगा SA TA plus SB TB, यानी कुल दूरी का सूत्र क्या होगा, पहले व्यक्ति की चाल यानी जो A वाले की चाल इंटू 2A plus दूसरे व्यक्ति की चाल यानी B वाले की चाल इंटू TB। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, सीख ले बंदे आज, ठीक है, फिर करेगा मुझको याद, ठीक। यानी अब हमने ये पढ़ा तो एक सवालों को देख लेते हैं। आइए सवाल क्या है। तो चलिए, हमने यहाँ पे कोई ऑप्शंस नहीं रखा है, इस तरह के क्वेश्चंस को हम सीधे सीधे सॉल्व करेंगे और देखेंगे क्या क्या आंसर आता है। तो तैयार है? Are you all ready? अरे सर गाना नहीं गा रहा ऋतिक रोशन वाला, सवाल के बारे में पूछ रहा हूँ, बिल्कुल रेडी हो? चलो बना लेते हैं। तो कहा गया है दो ट्रेन है, चलो भैया पहले फिगर बना लिया जाए। दो ट्रेन है जो दो स्टेशन से चलना शुरू करती है, कहाँ से? स्टेशन एक्स से और स्टेशन वाई से, ठीक है। और जो दो ट्रेन है, एक है क्या पी है और दूसरी कौन सी है, क्यू है। चलिए भैया ठीक है। कहा गया है दोनों सुबह 10 बजे चलना शुरू करते हैं और कहीं रास्ते में मिलने के बाद मिल गया तो इसको यहाँ से यहाँ पहुंचने में कितने का समय लगता है, तो 4 घंटे का समय लगता है। और इसको यहाँ से पहुंचने में कितने का समय लगता है, तो 9 घंटे का समय लगता है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो पूछा गया कि बताइए स्पीड ऑफ ट्रेन क्यू क्या होगा अगर इसकी स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटे। लो भैया आ गया सवाल जो कह रहा था, आ गया सेम सवाल, हाँ या ना। तो सीधे सीधे सूत्र बैठा लेते हैं।
25 किलोमीटर प्रति घंटे बटा इसको मान लेते हैं स्पीड ऑफ SQ बराबर क्या था सूत्र TB, यानी B वाला कौन, ये इधर B नहीं ये A है, ये 9/4। तो चलिए यहां से करेंगे तो 25 किलोमीटर प्रति घंटे बटा SQ is equal to 3/2। तो भैया हमार का आंसर आ गया SQ equal to तो 50/3 किलोमीटर प्रति घंटे, यानी पहले क्वेश्चन का आंसर निकल चुका है जो कि मांगा गया था क्योंकि स्पीड क्या होगी। ठीक है, अब दूसरे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि वो कितने समय बाद एक दूसरे से मिलेंगे। तो भैया दूसरे का क्या था सूत्र, root over TA into TB, यानी 4 गुने 9 घंटे, यानी रूट ओवर 36 घंटे, यानी 36 घंटे का मतलब कितना, 6 घंटे, यानी 6 घंटे के बाद, बहुत लंबे सफर के बाद वो दोनों एक दूसरे से क्या करेंगे, मिलेंगे। फिर क्या पूछा गया है कि कितने बजे वो एक दूसरे से मिलेंगे, तो क्या आंसर होगा 10 बजे सर जी दोनों अपने घर से निकले और 6 घंटे के बाद दोनों एक दूसरे के पास आ गए, यानी शाम के 4 बजे वो दोनों एक दूसरे से क्या करेंगे, मिलेंगे। ठीक है, फिर क्या पूछा गया है कि दोनों के बीच की दूरी, यानी स्टेशन एक्स और स्टेशन वाई के बीच की दूरी कितनी है। तो भैया हमारा फॉर्मूला क्या था, P की चाल कितनी, 25 किलोमीटर प्रति घंटे गुने समय मिलने के बाद लगा हुआ समय, मिलने के बाद लगा हुआ समय 25 गुने 4 हो गया, प्लस अब Q की चाल कितनी है, 50/3 है, और मिलने के बाद लगा हुआ समय यानी ये इधर जा रहा है कितना घंटा, इंटू 9 घंटा किलोमीटर। तो अब यहां से करेंगे 3 तिरके 9, यानी क्या हो गया 100 प्लस 150 किलोमीटर, यानी आंसर कितना आएगा, तो हम कहेंगे सर जी 250 किलोमीटर। कहीं कोई दिक्कत नहीं प्रभु, चीजें क्लियर है और एक चीज समझ में आ रही है, आ गई है। सर जी आप तो जादू करते हैं। अरे नहीं यार, कोई जादू नहीं है, सारा का सारा कॉन्सेप्ट है। अगर आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से जानते हैं तो सवाल को बहुत आराम से कर सकते हैं। तो हमने आज जो सीखा, बेहतरीन क्वेश्चनों को सीखा, जो आपको हमेशा क्या करता है, फंसा देता है। फंसना नहीं है, ठीक है। तो बस आज हम यहीं तक अपने वीडियो को रखेंगे। उम्मीद करता हूं आप अपना प्यार मुझे भरपूर दे रहे हैं और अपने दोस्तों को शेयर कर रहे हैं और उनसे सब्सक्राइब भी करा रहे हैं, और साथ में लाइक करना तो भूलना नहीं है और ना ही कमेंट करना। Thank you everyone.